Hello everyone, welcome to Prep Guide Education. मैं हूं विनोद सर और मैं आपके लिए लाया हूं स्पोकन इंग्लिश का एक बहुत ही शानदार वीडियो। तो इस वीडियो में मैं आपको रोज़ बोले जाने वाले 20 बहुत ही मज़ेदार और मुश्किल हिंदी वाक्यों का इंग्लिश बताऊंगा। तो ये 20 सेंटेंसेस आपके स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं हम अपना पहला सेंटेंस। हमारा पहला सेंटेंस है, मेरा तुमसे कोई लेना देना नहीं है। I have nothing to do with you. I have nothing to do with you. बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की ओर। हमारा अगला सेंटेंस है, प्यार किया नहीं जाता हो जाता है। प्यार किया नहीं जाता हो जाता है। Love is spontaneous. Love is spontaneous. हमारा अगला सेंटेंस है, घुमा फिरा कर बात मत करो। घुमा फिरा कर बात मत करो। Don't beat about the bush. Don't beat about the bush. यहाँ पर आप प्रेपोजिशन अबाउट के जगह पे अराउंड का भी यूज़ कर सकते हो। बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की ओर। हमारा अगला सेंटेंस है, खोदा पहाड़ निकले चूहिया। खोदा पहाड़ निकले चूहिया। Much ado about nothing. Much ado about nothing. वक्त रहते सुधर जाओ। वक्त रहते सुधर जाओ। Mend your ways before the day is out. Mend your ways before the day is out. मेरी उससे बोलचाल नहीं है। मेरी उससे बोलचाल नहीं है। I am not on speaking terms with him. I am not on speaking terms with him. क्या परेशानी है आपको? क्या परेशानी है आपको? What ails you. What ails you. सुनी सुनाई बातों पर भरोसा मत करो। सुनी सुनाई बातों पर भरोसा मत करो। Don't trust on hearsay. Don't trust on hearsay. उसके चक्कर में मत पड़ो। उसके चक्कर में मत पड़ो। Don't rely on him. Don't rely on him. अगला सेंटेंस है, बुलाती है मगर जाने का नहीं। बुलाती है मगर जाने का नहीं। She calls but don't go. She calls but don't go. निकल ले यहाँ से। निकल ले यहाँ से। Get away from here. Get away from here. Next sentence है, दिल दीवाना है। दिल दीवाना है। The heart is besotted. The heart is besotted. Next sentence है, तुम अपने आप को समझते क्या हो? What do you think of yourself? What do you think of yourself? अगला सेंटेंस है, उसकी यादें मुझे सता रही हैं। उसकी यादें मुझे सता रही हैं। Her memories are tormenting me. Her memories are tormenting me. अगला सेंटेंस है, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। आपकी बहुत मेहरबानी होगी। It will be very kind of you. It will be very kind of you. अगला सेंटेंस है, तुम्हारी यहाँ दाल नहीं गलने वाली है। तुम्हारी यहाँ दाल नहीं गलने वाली है। Your purpose will not be served here. Your purpose will not be served here. हमारा अगला सेंटेंस है, मेरा नाम मत बिगाड़ो। मेरा नाम मत बिगाड़ो। Don't distort my name. Don't distort my name. आज तुमने अपनी औकात दिखा दी। आज तुमने अपनी औकात दिखा दी। Today you showed where you truly stand. Today you showed where you truly stand. शक्ल पर मत जाओ। शक्ल पर मत जाओ। Don't जज by face. Don't जज by face. इससे क्या फ़र्क पड़ता है? इससे क्या फ़र्क पड़ता है? What difference does it make? What difference does it make? मैं आपका शुभ चिंतक हूँ। मैं आपका शुभ चिंतक हूँ। I am your well wisher. I am your well wisher.
तो ये था इस वीडियो का आखिरी सेंटेंस एंड आई होप कि इन 20 सेंटेंसेस का इंग्लिश जानकर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। ये 20 सेंटेंसेस आपको इंग्लिश सीखने में बहुत हेल्प करेंगे। तो इसी तरह के स्पोकन इंग्लिश से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। अगर आपको उंगलियां चलाना पसंद हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और फैमिली के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनका भी कुछ भला हो जाए। तो मिलेंगे आपसे स्पोकन इंग्लिश के एक नए वीडियो में। Till then it's a goodbye.